किस अधिनियम के द्वारा भारत परिषद इंडिया काउंसिल को समाप्त किया गया? ये जो आपका प्रश्न है ये आया हुआ है आपका यूपीपीसीएस की जो परीक्षा हुई थी, यूपीपीसीएस 2017 में ये आपका प्रश्न पूछा गया है, ठीक है। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो जो सही जवाब होगा वो होगा आपका अधिनियम 1935, ठीक है। यह जो अधिनियम 1935 था, भारत शासन अधिनियम 1935 इसे कहा गया, श्वेत पत्र आधारित था। यह सब इसमें सर्वाधिक प्रावधान वाला यह अधिनियम आया, ठीक है। लगभग इसमें 321 अनुच्छेद और 10 अनुसूचियां थीं। यही जो भारत शासन अधिनियम 1935 था, आगे चल के जो भारत का संविधान है उसमें जो अधिक अधिकांशतः जो प्रावधान थे वो इसी अधिनियम से लिए गए, ठीक है। इसमें भारत परिषद को समाप्त किया गया, साथ ही साथ अखिल भारतीय परिसंघ की स्थापना की गई, ठीक है। अखिल भारतीय परिसंघ के साथ यहाँ पे जो केंद्र में द्वैत शासन व्यवस्था प्रारंभ की गई और प्रांतों से द्वैत शासन जो था वो समाप्त किया गया, ठीक है। द्वैत शासन व्यवस्था प्रांतों से समाप्त करके अब केंद्र में इसको लगा दिया गया, ठीक है। यहाँ पे एक और पॉइंट है इसी में, आपका संघीय न्यायालय की स्थापना की गई। संघीय न्यायालय, ठीक है, ये संघीय न्यायालय जो था ये जो वर्तमान का सुप्रीम कोर्ट है वही आप समझ सकते हैं, ठीक है। संघीय न्यायालय की इसमें स्थापना की गई। इसके अलावा केंद्र और राज्यों के मध्य शक्तियों का बंटवारा किया गया, भारत से बर्मा को पृथक किया गया। इस तरीके से ये सबसे महत्वपूर्ण जो अधिनियम था भारत शासन अधिनियम 1935 कहा जाता है, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं 1909 का जो अधिनियम था इसे भारत परिषद अधिनियम 1909 कहा जाता है। इसका अन्य नाम जो है वो मार्ले मिंटो सुधार है, मार्ले मिंटो सुधार इसको कहा जाता है। चूँकि मार्ले जो थे वो भारत सचिव थे तथा मिंटो लॉर्ड मिंटो वायसराय थे उस समय, इसलिए इसे मार्ले मिंटो सुधार कहा गया। मार्ले मिंटो सुधार में जो सबसे महत्वपूर्ण बात थी वो थी निर्वाचन और प्रतिनिधित्व की व्यवस्था, ठीक है। यहाँ पे क्या किया गया कि जो मुसलमान हैं, मुसलमानों को पृथक से प्रतिनिधित्व की व्यवस्था की गई, जिसे कहा गया सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व, ठीक है। यही वह आ, मतलब अधिनियम था जिसने आगे चल के भारत पाकिस्तान का जो विभाजन है उसकी नींव यहीं से रखी गई, ठीक है। इसमें एक अन्य व्यवस्था की गई थी, जमींदारों के लिए भी पृथक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था की गई, ठीक है। जमींदारों के लिए यहाँ पे पृथक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था थी। साथ ही साथ धर्म और वर्ग के आधार पर निर्वाचन की व्यवस्था वाला यह पहला अधिनियम कहलाया, ठीक है। तो ये था भारत शासन अधिनियम नहीं भारत परिषद अधिनियम 1909, जिसे मार्ले मिंटो सुधार के नाम से भी जाना जाता है। इसके बाद 1919 का जो अधिनियम था यह था आपका भारत शासन अधिनियम 1919। इसे मांटेंग्यू चेम्सफोर्ड अधिनियम के नाम से जाना जाता है। चूँकि मांटेंग्यू मांटेंग्यू भारत सचिव थे, जबकि जो जेम्स फोर्ड थे वो उस समय भारत के वायसराय थे। इसमें प्रांतों में द्वैत शासन व्यवस्था का प्रारंभ हुआ, ठीक है। ये इस जो अधिनियम है इसका सबसे महत्वपूर्ण जो तथ्य था, प्रांतों में द्वैत शासन व्यवस्था का प्रारंभ, ठीक है। या एक अन्य जो महत्वपूर्ण इसमें प्रावधान हुआ वो था केंद्रीय विधानमंडल, जिसे केंद्रीय व्यवस्थापिका कहते थे, उसके दो सदन कर दिए गए। पहला था आपका केंद्रीय विधानसभा तथा दूसरा था आपका राज्य परिषद, ठीक है। तो ये इस तरीके से इसमें दो आपके जो परिषद थी, केंद्रीय विधान मंडल था, उसके दो सदन कर दिए गए, ठीक है। यहाँ से द्विसदनीय केंद्रीय विधानमंडल की व्यवस्था प्रारंभ होती है, ठीक है। इसके बाद प्रांतों में जो द्वैत शासन यहाँ पे प्रारंभ हुआ वो आगे चलकर 1935 के अधिनियम में उसको समाप्त कर दिया गया, ठीक है। अधिनियम 1947 यह था भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947, जो कि 3 जून 1947 को यह माउंटबेटन योजना के रूप में, एक विधेयक के रूप में यह आता है, ठीक है। इसको 3 जूनी योजना भी कहते हैं, क्योंकि माउंटबेटन उस समय भारत के वायसराय थे, तो माउंटबेटन ने एक व्यवस्था बनाई, ठीक है, किस तरीके से भारत में सत्ता का हस्तांतरण होगा, तो वह ये भारत शासन अधिनियम था। 3 जून 1947 को माउंटबेटन योजना आई, वह विधेयक गया ब्रिटेन की जो संसद थी वहाँ पे चार जुलाई, चार जुलाई 1947 को प्रस्तुत किया गया। इसके बाद 18 जुलाई 1947 को सम्राट जो जॉर्ज सिक्स थे उनके इस पर हस्ताक्षर होते हैं और 15 अगस्त को भारत आज़ाद हो जाता है इस तरीके से, ठीक है। तो ये था भारत भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947। स्वतंत्रता के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली थे। क्लीमेंट एटली ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे। ये जो थे ये लेबर पार्टी से संबंधित थे, उस समय लेबर पार्टी सत्ता में आ चुकी थी, ठीक है। और जो, अ, ब्रिटेन के सम्राट थे जॉर्ज सिक्स थे, ठीक है। तो इस तरीके से भारत शासन अधिनियम 1947 ये भारत का स्वतंत्रता अधिनियम कहलाया, ठीक है। तो ये आपका प्रश्न यहाँ पे कंप्लीट होता है। किस अधिनियम के द्वारा भारत के लिए केंद्रीय विधान परिषद का गठन किया गया? यहाँ पे ये जो प्रश्न है ये आया हुआ है आपका उत्तर प्रदेश समीक्षा अधिकारी 2000 वर्ष 2013 में ये पूछा गया प्रश्न है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये NCERT बेस्ड सारे प्रश्न यहाँ पे हम करा रहे हैं, तो ऐसा मत समझिएगा कि ये कोई से भी क्वेश्चन उठा लिए गए हैं, सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यहाँ से किसी न किसी एग्जाम में ये प्रश्न आपके रिपीट होते रहते हैं। तो इसमें आपका जो सही जवाब होगा ऑप्शन सी चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन। तो ये जो चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन था इसके तहत भारत के लिए एक पृथक केंद्रीय विधान परिषद का गठन किया गया। इसमें एक जो अन्य व्यवस्था थी वो थी सिविल सेवकों के लिए प्रतियोगी परीक्षाओं का आयोजन, ठीक है, ये यहाँ से प्रारंभ हुआ। इसके बाद ये जो अठारह सौ तिरपन का चार्टर था जिसमें केंद्रीय विधान परिषद के गठन की व्यवस्था की गई, आगे चल के जो भारत शासन अधिनियम 1919 आया, उस अधिनियम के तहत इस केंद्रीय विधान परिषद के दो सदन कर दिए गए। दो दो ही सदनीय व्यवस्था कहाँ से स्टार्ट होती है आपकी? भारत शासन अधिनियम 1919 से। जबकि आपकी जो विधान परिषद है वह व्यवस्था कहाँ से आई आपकी? अठारह सौ तिरपन के चार्टर एक्ट के द्वारा, ठीक है। जो 1919 का भारत शासन अधिनियम है उसमें दो जो उसके सदन किए गए, उसमें एक केंद्रीय विधानसभा तथा दूसरा राज्य परिषद हुई, ठीक है। तो ये आपका अठारह सौ तिरपन का चार्टर एक्ट, इसका सही जवाब होगा। इसके बाद देखते हैं जो अगला ऑप्शन इसमें क्या दिया है, 1813 का चार्टर एक्ट। 1813 का जो चार्टर एक्ट था, इस एक्ट के द्वारा जो कंपनी थी भारत में व्यापार करने के लिए उस समय कंपनी आई हुई थी, ठीक है, तो कंपनी का व्यापार के एकाधिकार को यहाँ से समाप्त कर दिया गया ब्रिटिश, जो ब्रिटिश सरकार थी उसके द्वारा। कंपनी का एकाधिकार समाप्त करके केवल दो चीज़ें कंपनी के उसमें रह गई थी व्यापार के लिए, जिसमें आपकी एक तो चाय थी, दूसरा था आपका चीन के साथ व्यापार, ठीक है। तो ये दो चीज़ों पे कंपनी का अधिकार रह गया था, बाकी सभी जो कंपनी के व्यापार संबंधित अधिकार थे वो यहाँ से एकाधिकार जो थे वो समाप्त कर दिए गए, ठीक है। इसी के साथ में कंपनी को यह एक आदेश दिया गया कि कंपनी की जो भी आय होती थी, ईस्ट इंडिया कंपनी की बात चल रही है यहाँ पे, कंपनी की जो भी आय होगी उसमें से प्रतिवर्ष एक लाख रुपए कंपनी भारत पे भारतीयों की शिक्षा के लिए खर्च किया जाएगा, ठीक है। यहाँ पे शिक्षा में आपके द्वारा अंग्रेजी शिक्षा को बढ़ावा देने का ये प्रयास था। साथ ही साथ इसी जो 1833 का चार्टर एक्ट था, इसमें इन्होंने एक अन्य जो महत्वपूर्ण चीज़ रखी वो थी ईसाई मिशनरियों के द्वारा भारत में ईसाई धर्म का प्रचार। चूँकि उन्हें भारत पे अपना अधिकार करना था, भारत में अपनी जड़ें मजबूत करनी थी, तो कहीं ना कहीं भारतीय हैं उन्हें ईसाई धर्म में कन्वर्ट करना चाह रहे थे, ताकि जितने ज़्यादा अधिक अधिक से अधिक ईसाई होंगे तो उनका राज करना आसान हो जाएगा। इसलिए उन्होंने ईसाई मिशनरियों को भारत में धर्म प्रचार करने की आज्ञा दे दी गई, ठीक है। इसी जो 1813 का चार्टर एक्ट था, इसी एक्ट के द्वारा पहली बार ये अंग्रेजी साम्राज्य की संवैधानिक स्थिति का पहली बार यहाँ से स्पष्टता जाहिर हुई कि भारत में अंग्रेजी जो साम्राज्य है उसकी संवैधानिक स्थिति यहाँ से दिखने लगी, ठीक है। इसके बाद जो 1833 का जो चार्टर एक्ट है, इसमें जो इन्होंने चाय और चीन के साथ जो व्यापार का अधिकार अभी कंपनी को दे रखा था वह भी यहाँ से समाप्त कर दिया गया, ठीक है। तो 1833 के 1813 के चार्टर एक्ट में कंपनी को चाय पे तथा चीन के साथ व्यापार करने पे एक अधिकार था, जो कि 1833 के चार्टर एक्ट में इसको समाप्त कर दिया गया, ठीक है। इसके अलावा 1833 का एक चार्ट जो चार्टर एक्ट है ये एक और उसमें महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे बंगाल का जो गवर्नर जनरल होता था, बंगाल का गवर्नर जनरल, अब वह पूरे भारत का इसको गवर्नर जनरल कर दिया गया यहाँ से, ठीक है। तो ये 1833 का चार्टर एक्ट था। चूँकि अब जो बंगाल का गवर्नर जनरल था वो भारत का गवर्नर जनरल हो गया, तो पहला जो भारत का प्रथम जो गवर्नर जनरल था वो हुए आपके विलियम बेंटिंक, ठीक है। तो विलियम बेंटिंक भारत के पहले गवर्नर जनरल बने।
गवर्नर जनरल की जो परिषद थी उसमें अभी तक तीन सदस्य होते थे, चूँकि जो सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट था उसमें यहाँ पे तीन सदस्य कर दिए गए थे गवर्नर जनरल की जो परिषद थी उसमें, जिसे बढ़ा के इस एक्ट के द्वारा अठारह सौ तैंतीस के चार्टर एक्ट में अब वह चार सदस्यीय हो गई, ठीक है। तो गवर्नर जनरल की परिषद में जो चौथा सदस्य था वो एक विधि विशेषज्ञ के रूप में शामिल किया गया, ठीक है। तो जो पहला विधि विशेषज्ञ शामिल किया गया उसमें वो था मैकाले। मैकाले को विधि विशेषज्ञ के रूप में इस चार्टर एक्ट के द्वारा अठारह सौ तैंतीस के चार्टर एक्ट के द्वारा चौथे सदस्य के रूप में भारत परिषद में शामिल किया गया। कुछ अन्य जो सुधार किए गए उसमें धर्म, जाति, वंश, वर्ण, इन इन सभी के आधार पर जो सरकारी सेवाओं में भेदभाव होता था वो समाप्त कर दिया गया, ठीक है। विधि आयोग की स्थापना होती है, प्रथम विधि आयोग इसमें आया जिसकी अध्यक्षता किसने की, मैकाले के द्वारा, ठीक है। जो भी भारत के आईपीसी सीआरपीसी का जो निर्माण हुआ है ये मैकाले के द्वारा ही उस समय किया गया। यहाँ पे एक अन्य जो महत्वपूर्ण तत्व होगा वो था इसी एक्ट के द्वारा अठारह सौ तैंतीस के एक्ट के द्वारा ही दास प्रथा को गैर गैर कानूनी घोषित किया गया, ठीक है। तथा इसे अठारह सौ तैंतालीस में जाके दास प्रथा को पूर्णतः समाप्त कर दिया गया। इसके बाद हम बात करते हैं अठारह सौ इकसठ का जो एक्ट है उसके बारे में। अठारह सौ इकसठ का एक्ट था, इसको कहा जाता है भारत परिषद अधिनियम, ठीक है, भारत परिषद अधिनियम, ठीक है। इस एक्ट में क्या किया गया कि भारतीयों को भी अब विधानसभा में शामिल करने का और विधि निर्माण में उनको शामिल करने के लिए पहली बार यहाँ पे इस एक्ट में प्रावधान किए गए। तथा साथ ही साथ इस एक्ट के द्वारा पहली बार प्रांतीय विधानसभाओं को विधायी शक्तियाँ प्रदान करने की घोषणा की गई, जिसे प्रांतीय स्वायत्तता के रूप में देखा गया, ठीक है। तो यहीं से आपका प्रांतीय स्वायत्तता की नींव कही जा सकती है कि यहाँ से प्रारंभ हुई। पहली जो प्रांतीय स्वायत्तता दी गई वो बम्बई मद्रास प्रांत था। तो इस तरीके से यह आपका जो प्रश्न है ये कंप्लीट होता है। किस अधिनियम के द्वारा कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई? यह जो प्रश्न है ये आया हुआ है उत्तर प्रदेश का जो समीक्षा अधिकारी की परीक्षा होती है 2010 वर्ष में ये पूछा गया है। तो यहाँ पे आपके पास चार ऑप्शन है, सत्रह सौ चौरासी का अधिनियम, अठारह सौ अट्ठावन अधिनियम, सत्रह सौ तिहत्तर अधिनियम और उन्नीस सौ सैंतालीस अधिनियम। इसका जो सही जवाब होगा वो होगा सत्रह सौ तिहत्तर का अधिनियम, ठीक है। आंसर सी इसका सही जवाब होगा। सत्रह सौ तिहत्तर का जो अधिनियम था इसे कहा जाता है रेगुलेटिंग एक्ट, ठीक है। भारत में ब्रिटिश संसद के द्वारा बनाया गया पहला अधिनियम था, ठीक है। इस अधिनियम को कहा जाता है, इसका जो अन्य नाम है वो है लॉर्ड नॉर्थ, ठीक है। सत्रह सौ तिहत्तर का अधिनियम यह सबसे महत्वपूर्ण अधिनियम है क्योंकि यह पहला अधिनियम था। इसी के द्वारा कंपनी का भारत में किस तरीके का शासन होगा, वह किस प्रकार से भारत में शासन करेगी, यह निर्धारित किया गया, इसकी एक व्यवस्था बनाई गई।
बंगाल प्रेसिडेंसी थी उसे उसी में मद्रास और बम्बई को शामिल करके बंगाल का एक गवर्नर बनाया गया। पहला गवर्नर जो बना वो वारेन हेस्टिंग था। गवर्नर जनरल के लिए एक परिषद का गठन किया गया। सत्रह सौ चौहत्तर में कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की जाती है। सत्ताईस मार्च सत्रह सौ चौहत्तर ये आपकी डेट है जब सुप्रीम कोर्ट की यहाँ स्थापना की जाती है। यह जो सुप्रीम कोर्ट था इसमें फौजदारी, दीवानी, जल, सैन्य, धार्मिक मामले, इस तरीके के मामलों को सुनने की इसकी अधिकारिता थी। प्रथम न्यायाधीश बने वो थे सर एलिजा शाह एमपी, ठीक है। इसी यह जो सुप्रीम कोर्ट था इसके अगेंस्ट में, इसके विरुद्ध में अगर कोई अपील करनी होती है तो वह इंग्लैंड में स्थित प्रिवी काउंसिल में की जा सकती थी, ठीक है। इंग्लैंड में जो प्रिवी काउंसिल थी वहाँ पे इसकी अपील होती थी, ठीक है। तो इस तरीके से ये आपका रेगुलेटिंग एक्ट में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कलकत्ता में होती है सत्रह सौ चौहत्तर में। यहाँ हम बात कर लेते हैं सत्रह सौ चौरासी का जो अधिनियम था, इसे कहा गया पिट्स इंडिया एक्ट। सत्रह सौ चौरासी का Pitt's India act. Pitt's India act में पहली बार जो कंपनी का शासन था उसे पहली बार भारत में जो कंपनी का जो शासन था, जिन भी क्षेत्रों में कंपनी का शासन था उसे पहली बार ब्रिटिश अधिकृत भारतीय प्रदेश कहा गया, ठीक है। ब्रिटिश ऑक्यूपाइड इंडियन स्टेट उसको कहा गया, ठीक है। ये पहली बार इसमें सीधे सीधे उसको ब्रिटिश अधिकृत भारतीय प्रदेश के रूप में कहा गया, ठीक है। इस एक्ट के द्वारा यह जो पिट्स इंडिया एक्ट था इसमें कर्मचारी जो थे कंपनी के उन्हें उपहार लेना, जो गिफ्ट लेते थे उस तरीके के, तो उपहार लेने पर उन पर प्रतिबंध लगा दिया। साथ ही साथ अंग्रेज अधिकारियों पर मुकदमे हेतु इंग्लैंड में एक कोर्ट की स्थापना की गई, ठीक है। चूँकि जो सत्रह सौ चौहत्तर में सुप्रीम कोर्ट बनाया गया था वह था भारतीयों से संबंधित था, ठीक है। तो उसमें भारतीयों के मुकदमे सुने जाते थे तथा उसकी जो अपील होती थी वो प्रिवी काउंसिल में होती थी और जो ब्रिटिश अधिकारी थे, जो कंपनी के जो अधिकारी थे, उनके विरुद्ध अगर आप मुकदमा होना है वो इंग्लैंड में एक उसके लिए अलग से कोर्ट की स्थापना की गई, ठीक है। इस एक्ट के द्वारा यह स्पष्ट हो गया कि कंपनी पे ब्रिटिश जो सम्राट हैं उनका नियंत्रण और निरीक्षण होगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपका सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट था। इसके बाद बात करते हैं अठारह सौ अट्ठावन का जो अधिनियम था। अठारह सौ अट्ठावन का अधिनियम ये भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन था, जिसमें कंपनी का अधिकार भारत में से समाप्त होता है, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन में अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई उसके बाद ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिकार को समाप्त करके सीधे ही जो ब्रिटेन के सम्राट हैं उनके द्वारा सत्ता को अपने हाथ में ले लिया गया। ब्रिटिश क्राउन के हाथ में यहाँ से सत्ता चली गई, ठीक है। ब्रिटिश क्राउन के हाथ में सत्ता चली गई तो अभी तक जो गवर्नर जनरल होते थे अब वह वायसराय, उसकी जगह वायसराय ने ले ली। पहले जो वायसराय थे वो बने आपके लॉर्ड कैनिंग, ठीक है। तो पहले वायसराय लॉर्ड कैनिंग को बनाया गया। इसके बाद एक भारत परिषद का गठन किया गया जिसका अध्यक्ष भारत सचिव कहलाने लगा। यह भारत परिषद जो थी इसमें एक पंद्रह सदस्य होते थे। पहला जो भारत सचिव था वो था आपका लॉर्ड स्टैनले, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं उन्नीस सौ सैंतालीस के अधिनियम की।
उन्नीस सौ सैंतालीस का जो अधिनियम था ये आया था तीन जून को, तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस को। इसको लॉर्ड माउंटबेटन के द्वारा एक योजना बनाई गई, एक योजना प्रस्तुत की गई कि भारत का किस तरीके से भारत को आज़ाद किया जाए, किस तरीके से आगे की व्यवस्थाएं की जाए, ठीक है। तो यह तीन जूनी योजना कहलाती है। तीन जूनी योजना का जो प्रस्ताव था वह चार जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटेन की संसद में इसको प्रस्तुत किया गया तथा अठारह जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटेन के सम्राट के द्वारा जॉर्ज सिक्स के द्वारा इसको अनुमति प्रदान की गई और पंद्रह अगस्त को भारत को आज़ादी प्राप्त होती है, ठीक है। तो इस तरीके से ये पूरा घटनाक्रम होता है। तो ये आपका प्रश्न।